हेलो my dear friend, स्वागत है आप सभी का टारगेट सिविल सर्विसेज प्लेटफॉर्म पे। सो फ्रेंड, आज हम करेंगे सेट नंबर 26, ठीक है। इससे पहले 25 सेट हम कर चुके हैं, जिस, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो भी हमारे नए व्यूवर्स हैं UP triple S C pet exam 2021 clear करना चाहते हैं, वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके होम प्लेलिस्ट से सारी वीडियो देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते रहिएगा। So first question friend, stainless steel मिश्र धातु किसकी है, ठीक है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी लोहे और क्रोमियम का, ठीक। स्टेनलेस स्टील लोहे एवं क्रोमियम के मिश्रण से तैयार किया जाता है। यह भी आपके यूपी सचिवालय में पूछा गया था, जिसका रॉन्ग आंसर, यानी उन्होंने अपना जो आंसर है वो गलत दिया है आंसर की में, ओके। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक परिवर्तन का एक उदाहरण है। यहाँ पे देखिए दो होते हैं, रासायनिक परिवर्तन और भौतिक परिवर्तन। तो यहाँ पे भौतिक परिवर्तन के बारे में बात हो रही है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी पानी में चीनी का घुलना, ये क्या है, भौतिक परिवर्तन है। पानी में चीनी का घुलना एक भौतिक परिवर्तन है, क्योंकि वाष्पन द्वारा चीनी को पुनः प्राप्त किया जा सकता है। भौतिक परिवर्तन वह परिवर्तन है जिसमें पदार्थ का पूर्व रूप पुनः प्राप्त किया जा सके, जबकि रासायनिक परिवर्तन में पदार्थ का पूर्व रूप नहीं प्राप्त किया जा सकता, जैसे कि कागज़ का जल जाना, ठीक है, कोयला बन जाता है तो हम उसे नहीं प्राप्त कर सकते, लेकिन यहाँ पानी से चीनी का घुलना हम चीनी दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आरडीएक्स का दूसरा नाम है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आरडीएक्स के बारे में सुना होगा, सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी साइक्लोनाइट के बारे में बात हो रही है। आरडीएक्स विस्फोटक को यूएसए में साइक्लोनाइट, जर्मनी में हेक्सोजोन तथा इटली में टी फोर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। यहाँ तक तो सभी को मालूम होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेफ्लॉन एक बहुलक है जिसमें होता है। देखिए यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है टेफ्लॉन के बारे में, ये सारे पेट एग्जाम के लिए बहुत ही क्लियर है, ठीक है। जो हम पढ़ा रहे हैं, जो हम बता रहे हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। टेफ्लॉन एक बहुलक, इसमें फ्लोरीन एक तत्व के रूप में प्रयुक्त होता है, तो option D is right option, ठीक है। टेफ्लॉन में क्या प्रयोग होता है, fluorine is right option. So next question होगा, विकास का मुख्य कारक क्या है, ठीक है। यहाँ पे बात हो रही है विकास का मुख्य कारक क्या है। अब देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन, ठीक है फ्रेंड ध्यान दीजिएगा, विकास का मुख्य कारण क्या है, ऑप्शन डी प्राकृतिक वरण। यानी अगर हम बात करें तो विकास का प्रमुख कारण प्राकृतिक वरण है। सभी जीवों में प्रचुर संतानोत्पत्ति की क्षमता होती है, अतः अधिक आबादी के कारण प्रत्येक जीव को अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु दूसरे जीवों से जीवन पर्यंत संघर्ष करना पड़ता है। उपयोगी विभिन्नताएं पीढ़ी दर पीढ़ी इकट्ठी होती रहती हैं और काफ़ी समय बाद उत्पन्न जीवधारियों के लक्षण मूल जीवधारियों में इतने भिन्न हो जाते हैं कि एक नई प्रजाति बन जाती है। ठीक है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसमें प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सबसे अधिक है? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी वसा के बारे में हो रही है। भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक वसा में होती है। एक ग्राम वसा में लगभग होती है 9.3 कैलोरी, ठीक, किलो कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। वसा घी, तेल, दूध, मछली, दही, पनीर आदि में पाई जाती है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूमिंग कौन करता है? देखिए यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है झूमिंग के, झूमिंग कौन करता है? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी खासी। समझ गए, ध्यान से सुनिएगा। झूमिंग चलवासी कृषि का एक नमूना है जिसके तहत आदिवासी एक स्थान से दूसरे स्थान पर जंगलों को साफ कर खेती करते हैं और उसके पश्चात वे आगे बढ़ जाते हैं। ये सर्वाधिक खासी जनजातियों में पाई जाती है, जबकि उड़ीसा राज्य झूमिंग से सर्वाधिक प्रभावित है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, एस्ट्रोजन किसके द्वारा उत्पादित होता है? समझ गए। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी पुटिका की बात हो रही है। अगर हम बात करें तो एस्ट्रोजन स्टेरॉयड होता है जो गैरफेन पुटिकाओं से निकलता है। ये यौनावस्था में यौन लक्षणों जैसे गर्भाशय, योनि, अग्निशिष्ण व स्तनों के विकास को प्रेरित करता है। इसके फलस्वरूप मादा की आवाज़ में मधुरता, स्वभाव में शालीनता आ जाती है तथा मासिक धर्म प्रारंभ हो जाता है। इस हार्मोन की कमी से जनन क्षमता क्षीण हो जाती है, रजोनिवृत्ति का आभास होने लगता है तथा स्तन ढलने लगते हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कौन सी रेशे की फसल सर्वाधिक क्षेत्र में विस्तृत है? देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी कपास। भारत में कपास की खेती लगभग अस्सी हजार अस्सी हजार हेक्टेयर क्षेत्र में की जाती है तथा कपास उत्पादन करने वाले राज्य में महाराष्ट्र, तमिलनाडु तथा उत्तर प्रदेश का स्थान है। ठीक है, तो ये भी पॉइंट है कि महाराष्ट्र इज राइट ऑप्शन होगा सबसे ज़्यादा में। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूसा क्रांति किसकी किस्म है? पूसा क्रांति के बाद में हो रही है, सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी बैगन की। पूसा क्रांति बैगन की लंबे किस्म वाली प्रजाति है। इसके फल भरता तथा सब्जी दोनों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। रोपाई के 90 दिन बाद फल तोड़ने योग्य हो जाते हैं। ठीक है, देखिए नोट करते चलेगा तभी काम आएगा, पेट एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है जो हम आपको क्वेश्चन दे रहे हैं। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्याग्रस्त लवणीय मृदाओं को कौन से उपचार द्वारा सुधारा जा सकता है? देखिए अब ये टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी बायोड्रेन। ये क्या है, आइए समझने की कोशिश करते हैं। लवणीय मृदाओं के उपचार के लिए जल को भूमि से बाहर निकाल देना जल निकास यानी ड्रेनेज कहलाता है, ठीक है। लवणों को खेत से बाहर निकालने हेतु जल विकास अति आवश्यक है, इससे लवणीय मृदा में सुधार होता है। तो यहाँ तक सभी को डाउट क्लियर होगा, सभी को मालूम हो गया होगा। अब चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पश्चिमी हिमालय क्षेत्र की कृषि प्रणाली में अधिकतर प्रमुखता होती है। देखिए यहाँ पे पश्चिमी हिमालय क्षेत्र के बारे में बात हो रही है। सो वेरी इंपॉर्टेंट है आपके ये एग्जाम के हिसाब से। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी उद्यान कृषि is the right option. Okay, पश्चिमी हिमालय क्षेत्र कृषि प्रणाली में अधिकतर प्रमुखता क्या है? उद्यान कृषि की। समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन है, सब्जी की खेती के लिए कौन सी मिट्टी अच्छी होती है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी बलुई और दोमट मिट्टी सब्जी की खेती के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पानी जल्दी सूख लेती है और नमी बनाए रखती है, ठीक है, और जल्दी ये सूख भी जाती है, जिससे क्या है, सब्जी में अच्छी पैदावार होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सी एक प्रोटीन का प्रचुरतम स्रोत है? देखिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी मटर। समझ गए, मटर में 7.2% पाया जाता है प्रोटीन। समझ गए, सबसे ज़्यादा मटर में जो ऑप्शन दिया हुआ है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बायोडीजल की फसल है? चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए। बायोडीजल का नाम आप लोगों ने सुना होगा, कपास, गन्ना, जेट्रोफा, आलू, ठीक है, बायोडीजल की फसल है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पीसीएस एग्जाम में भी पूछे जा चुके हैं। उम्मीद करता हूँ इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें देंगे, क्योंकि अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इतना क्वेश्चन आपको मालूम होना चाहिए। समझ गए फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अनुवांशिकी अध्ययन है। अब देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी डीएनए पे, ठीक है, अनुवांशिकी अध्ययन है। तो D is a right option. इसके अलावा किसी को आंसर मालूम होगा तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बता सकता है कि सर ये आंसर नहीं ये होगा, ठीक है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मृदा विज्ञान में मृदा को मानते हैं।
तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन है, यानी प्राकृतिक पिंड से राइट ऑप्शन। समझ गए? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव विविधता में परिवर्तन होता है। यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है जैव विविधता के बारे में। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। ठीक है, option A is a right option. क्यों, अब आइए समझते हैं। जैव विविधता में भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ती जाती है, इसका कारण भूमध्य रेखीय जलवायु है। इस जलवायु में रोज दोपहर के बाद वर्षा होती है, सालों भर नमी बनी रहती है, इस कारण विभिन्न तरह के पौधे उगते हैं। तो भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ती है क्या, जैव विविधता के बारे में होता है बात। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जन कल्याण पर्व का संबंध किस शहर से है? तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी Mathura is a right option. So next question है फ्रेंड, निम्नलिखित में कौन सही नहीं है? देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा है तो वेरी इंपॉर्टेंट है, अगर जहाँ पे नहीं शब्द लगा हुआ हो तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी कंचनजंगा हिमाचल प्रदेश। ये कहाँ पे कंचनजंगा? आपके सिक्किम में। अगर हम कुछ की बात करें तो सिमलीपाल उड़ीसा, नोकरेक मेघालय, अगस्त्य मलाई केरल, कंचनजंगा सिक्किम है, बांदीपुर आपके कर्नाटक में है, कान्हा मध्य प्रदेश में है, नामदफा अरुणाचल प्रदेश में है, बांधवगढ़ मध्य प्रदेश में है, दुधवा उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, तो यहाँ तक सभी को डाउट क्लियर हो गया होगा। सो फ्रेंड ये रही वीडियो, जो भी हमारे नए व्यूवर्स हैं वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आपका पेट एग्ज़ाम क्लियर हो, मेरी तरफ से बहुत ही बहुत ही शुक्रिया और शुभकामनाएं आपके साथ जुड़ी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thanks, best of luck, thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।